Hey guys, welcome to Tech Program Mind. तो आज की वीडियो में फिर से हम दो जॉब अपडेट के बारे में देखने वाले हैं, जो कि फर्स्ट infosys की तरफ से आ रही है। तो infosys अभी हायरिंग कर दी है फॉर प्रोसेस एग्जीक्यूटिव रोल के लिए, एंड सेकंड IHS Markit की तरफ से आ रही है। तो कंपनी अभी हायरिंग कर दी है थ्री डिफरेंट जॉब रोल के लिए, एंड आपको सेलेक्ट होते हो कंपनी में तो आप सभी को सेवन एल पी ए तक का पैकेज मिल सकता है कंपनी की तरफ से। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा, बताने वाला हूँ कैसे आपको अप्लाई करना है, कौन कौन के लिए अप्लाई कर सकता है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, कितना आपको सैलरी मिलने वाला है, सब कुछ बताने वाला हूँ। एंड इन दोनों के अप्लाई का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप सिंपली लिंक पे क्लिक करके इन दोनों को अप्लाई कर सकते हो। एंड डिस्क्रिप्शन में आपको और भी कंपनियों के लिंक मिलेंगे, आपने उनके अप्लाई नहीं करा उनके अप्लाई करेगा, अभी भी काफी लिंक एक्टिव है। तो पहले बात करते हैं infosys के बारे में। तो infosys की ऑफ कैंपस हायरिंग हो रही है फॉर प्रोसेस एग्जीक्यूटिव रोल के लिए, एंड इससे पहले भी infosys हायर कर चुकी है फॉर डीएससी रोल के लिए, जिसके ऊपर मैंने वीडियो भी बनाया था। एंड आई थिंक आप सभी ने अप्लाई करा होगा, आप लोग एलिजिबल होंगे तो। एंड इस बार infosys हायर कर रहा है फॉर प्रोसेस एग्जीक्यूटिव रोल के लिए। एंड इस जॉब रोल के लिए कोई कोडिंग की जरूरत नहीं पड़ने वाली, आपको कोडिंग आती है, प्रोग्रामिंग आती है, उससे कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। आपको नहीं आती तो भी कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। इस जॉब रोल के लिए आपको कोडिंग की जरूरत नहीं पड़ने वाली। आपकी कम्युनिकेशन अच्छी है, आपको एक्सेल आता है, पावर पॉइंट आता है, वर्ड की आपको नॉलेज है, तो आप सभी को जॉब मिल सकती है कंपनी में। बात करें इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में, तो कंपनी ने मेंशन करा हुआ है आप सभी के पास जीरो ईयर का एक्सपीरियंस है तो आप एलिजिबल होने वाले हो। लाइक आप सभी नाइनटीन बैच के स्टूडेंट हो, ट्वेंटी बैच के स्टूडेंट हो, ट्वेंटी वन बैच में पास आउट होने वाले हो या हो चुके हो, आप तीनों अप्लाई कर सकते हो। ट्वेंटी टू बैच के स्टूडेंट हो तो आपके लिए सेकंड जॉब होने वाली है। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। बात करें डिग्री के बारे में, तो कंपनी ने मेंशन करा हुआ है आप सभी ने मास्टर ऑफ बिजनेस करा हुआ है, बैचलर ऑफ आर्ट्स करा हुआ है, बैचलर ऑफ बिजनेस करा हुआ है, बैचलर ऑफ कंप्यूटर साइंस करा हुआ है, बैचलर ऑफ कॉमर्स करा हुआ है, तो आप सभी अप्लाई कर सकते हो। आपने बी बी टेक करा हुआ है तो ये जॉब आपके लिए नहीं है, आपके लिए सेकंड जॉब होने वाली है। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। एंड इसके अलावा एम्फेसिस की भी ऑफ कैंपस ड्राइव हो रही है, आपने अप्लाई नहीं करा हुआ है तो अप्लाई करिएगा। कल ही मैंने वीडियो अपलोड करा हुआ, चेकआउट करिएगा, इसका भी लिंक आपको मिलने वाला है डिस्क्रिप्शन में। बात करें आपके जॉब के रोल के बारे में, आपकी स्किल्स के बारे में जो कंपनी ने मेंशन करा हुआ है, अगर आप लोग सेलेक्ट होते हो कंपनी में तो आप सभी को काम करना पड़ेगा। तो इस जॉब रोल के लिए आप सभी को नॉलेज होनी चाहिए बैंकिंग के बारे में, ट्रांजेक्शन के बारे में, एक्सेल आपको आता है, वर्ड आपको आता है, माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट की आपको नॉलेज है तो आपको एडवांटेज होने वाला है। आपने कोई सर्टिफिकेट करा हुआ है माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट का, वर्ड का, तो उसको मेंशन करेगा अपने रिज्यूमे में, आपको प्रायोरिटी मिलेगी इस जॉब रोल के लिए। एंड जब भी आप लोग फॉर्म फिलअप करो, एक स्किल वाला सेक्शन होगा, वहाँ मेंशन करेगा आपको पावर पॉइंट आता है, एक्सेल आता है, वर्ड आता है, तो डेफिनेटली आप सभी को प्रायोरिटी मिलने वाली है जॉब रोल के लिए, क्योंकि इस जॉब रोल के लिए इन सभी स्किल की जरूरत पड़ने वाली है। आपके पास होगा तो आपको प्रायोरिटी मिलेगी। बात करें आपको जॉब के लोकेशन के बारे में, तो कंपनी ने मेंशन करा हुआ है जो आपकी जॉब की लोकेशन होने वाली है बेंगलुरु होने वाली है, लेकिन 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 जहाँ भी कंपनी की रिक्वायरमेंट होगी उसके अकॉर्डिंग आपको लोकेशन मिलने वाली है। ये लोकेशन फिक्स नहीं है, इन्होंने ऑलरेडी मेंशन कर दिया, नीचे एक बार चेकआउट करेगा। Location of posting is subjected to the business requirement, जहाँ भी कंपनी को रिक्वायरमेंट होगी एम्प्लॉय की, आपको वहाँ जाना पड़ेगा। तो ये पॉइंट मैंने आपको पहले ही क्लियर कर दिया है। बात करें कोई सैलरी पैकेज के बारे में, तो कंपनी ने सैलरी पैकेज मेंशन नहीं करा हुआ है, लेकिन आप सभी को टू एल पी से लेके टू पॉइंट फाइव का पैकेज मिलने वाला है पर एनम के हिसाब से। इतना ही पैकेज देती है कंपनी। मिनिमम जो पैकेज होता है प्रोसेस एग्जीक्यूटिव का वो टू एल पी का होता है, इसलिए आप सभी इतना एक्सपेक्ट कर सकते हो कंपनी की तरफ से।
Now main point के अप्लाई कैसे करना है, तो अप्लाई करने के लिए आपको सिंपली एक ऑप्शन मिलेगा, अप्लाई वाला, उस पर क्लिक करेगा। क्लिक करने के बाद आप सभी को लॉगिन करना पड़ेगा, लॉगिन करेगा। लॉगिन करने के बाद कुछ टाइप का पेज खुलने वाला है जो कि फॉर्म होने वाला है, आपको ये फॉर्म फिलअप करना पड़ेगा। पहले आपकी डेट ऑफ बर्थ डालेगा, देन उसके बाद आपकी प्रेफर्ड इंटरव्यू सिटी। एंड काफ़ी लोग मुझे कमेंट करके पूछते हैं जो उनका इंटरव्यू होने वाला है वो लोकेशन पे जाके होगा या ऑनलाइन होगा। तो मैं आपको बता दूं जो आपका इंटरव्यू होने वाला है वो ऑनलाइन होने वाला है। ये लोकेशन आपको डालना पड़ेगा, सिर्फ डेमो के लिए डाल दीजिएगा, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। लेकिन जो आपका इंटरव्यू होने वाला है वो ऑनलाइन ही होगा, घर बैठे बैठे, आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है। देन उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है करंट एम्प्लॉयर वाला, आपने किसी कंपनी में काम करा हुआ है तो डाल सकते हो, अदरवाइज एन ए फिलअप कर दीजिएगा, वन फिलअप कर दीजिएगा, आपको फिलअप करने की जरूरत नहीं है। देन उसके बाद आपका एक्सपीरियंस, आप लोग फ्रेशर हो जीरो फिलअप कर दीजिएगा। देन आपकी स्किल्स, आपको जो भी आता है like Excel, PowerPoint, Word mention कर दीजिएगा। मेंशन करने के बाद लास्ट में रेज्यूमे अपलोड करिएगा, अपलोड करने का सबमिट पर क्लिक करिएगा एंड आप सभी का अप्लाई हो जाएगा। एंड अप्लाई करने के बाद आप सभी के पास कंफर्मेशन का मेल भी आने वाला है, कंपनी तरफ से चेकआउट करेगा। एंड उसके बाद थोड़ा वेट करेगा, आप लोग शॉर्टलिस्ट होते हो तो आप सभी को मेल आने वाला है कंपनी तरफ से टेस्ट के रिगार्डिंग। टेस्ट क्लियर करते हो, इंटरव्यू देने का मौका मिलेगा एंड लास्ट में आप सभी को जॉब मिल सकती है infosys में। तो आई होप आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा फर्स्ट जॉब के बारे में। नाउ बात करते हैं सेकंड जॉब के बारे में जो कि IHS Markit की तरफ से आ रही है। तो कंपनी अभी हायरिंग कर दी है थ्री डिफरेंट जॉब रोल के लिए। फर्स्ट है सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट का, सेकंड है क्यूए का मतलब टेस्टिंग का, एंड थर्ड है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एंड इंफ्रास्ट्रक्चर का। तो जो भी आपकी स्किल होने वाली है उसके अकॉर्डिंग आपको जॉब मिलने वाली है कंपनी में। बात करें इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में, तो कंपनी ने मेंशन करा हुआ है आप सभी ने बी बी टेक करा हुआ है C S I T branch से, तो आप एलिजिबल होने वाले हो। एंड आप सभी के एटलीस्ट सेवन सी जी पी होना चाहिए आपके टेंथ में, आपके ट्वेल्थ में आपने बी बी टेक करा हुआ है, मीन्स थ्रू आउट आपका सेवन सी जी पी है तो आप एलिजिबल होने वाले हो जॉब के लिए। बात करें बैच के बारे में, तो आप सभी ट्वेंटी टू बैच के स्टूडेंट हो तो एलिजिबल होने वाले हो, एक ही बैच एलिजिबल है। कंपनी ने मेंशन कर दिया आपके बैच के बारे में। एंड जब आपकी जॉब स्टार्ट होने वाली है, ट्रेनिंग स्टार्ट होने वाली है, वो नेक्स्ट ईयर से होगी यानी ट्वेंटी टू में। तो आप सभी को अभी टेस्ट देना पड़ेगा। टेस्ट क्लियर करते हो आपको ऑफर लेटर मिलने वाला है कंपनी की तरफ से। देन आपकी ज्वाइनिंग होने वाली है वो नेक्स्ट ईयर होगी। एंड कंपनी ने इसके अलावा कुछ स्किल मेंशन करा हुआ है जो डेफिनेटली सभी के पास होना चाहिए। फर्स्ट पॉइंट है आपकी प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल डेफिनेटली काफ़ी अच्छी होनी चाहिए। एंड इसके लिए आप सभी कोडिंग आनी चाहिए, कोडिंग काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कोडिंग की जॉब होने वाली है, आपको एटलीस्ट एक कोडिंग लैंग्वेज आनी चाहिए like C plus plus, Java, Python, कोई भी एक आता है तो काम चल जाएगा, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। नेक्स्ट है कम्युनिकेशन स्किल जो कि डेफिनेटली मैटर करने वाला है। जब भी आप लोग अपना एच आर राउंड दोगे तो कंपनी का एच आर डेफिनेटली आपको जज करने वाला है आपकी कम्युनिकेशन स्किल के बेसिस पर। बात करें आपको जॉब की लोकेशन के बारे में, तो कंपनी ने मेंशन करा हुआ है आप लोग सेलेक्ट होते हो कंपनी में, जो आपकी जॉब की लोकेशन होने वाली है बेंगलुरु होने वाली है, एक ही लोकेशन है, आप सभी को जाना पड़ेगा लोकेशन पर। बात करें आपकी सैलरी के बारे में, तो कंपनी ने सैलरी पैकेज मेंशन नहीं करा हुआ है, लेकिन आप सभी को अप टू सेवन एल पी का पैकेज मिलने वाला है पर एनम के हिसाब से, जो कि वेरी करेगा आपके जॉब के रोल के अकॉर्डिंग। आपको डेवलपमेंट का जॉब मिलता है, टेस्टिंग का मिलता है, जो भी आपका जॉब रोल होगा उसके अकॉर्डिंग वेरी करेगा, थोड़ा ज़्यादा थोड़ा कम भी हो सकता है। लेकिन मैंने आप सभी को बेसिक आइडिया दे दिया आपकी सैलरी के बारे में, इतना आप लोग एक्सपेक्ट कर सकते हो कंपनी से।
नाउ मेन पॉइंट की अप्लाई कैसे करना है, तो अप्लाई करने के लिए आपको सिंपली एक ऑप्शन मिलने वाला है, अप्लाई नाउ वाला, उस पर क्लिक करेगा। क्लिक करने के बाद कुछ का फॉर्म खुलने वाला है, आपको लॉगिन करना पड़ेगा वर्कडे की वेबसाइट पर। आपको ऑलरेडी अकाउंट है, आप लॉगिन कर सकते हो, अदरवाइज एक ऑप्शन होगा क्रिएट अकाउंट वाला, अकाउंट क्रिएट करेगा। अकाउंट क्रिएट करने के बाद कुछ टाइप का पेज खुलने वाला है, आपको एक ऑप्शन मिलेगा अप्लाई मैनुअली वाला, उस पर क्लिक करेगा। अप्लाई मैनुअली पे क्लिक करने के बाद कुछ टाइप का फॉर्म खुलने वाला है, आपको ये फॉर्म फिलअप करना पड़ेगा। सारी बेसिक डिटेल है। पहला ऑप्शन होगा आपको जॉब करने कहाँ से पता चला, कुछ भी सेलेक्ट कर लीजिएगा ड्रॉप डाउन में से। देन उसके बाद आपका फर्स्ट नेम, फैमिली नेम हो तो डाल सकते हो, अदरवाइज ब्लैंक छोड़ देगा, आपको फिलअप करने की जरूरत नहीं है। जब आपका लास्ट नेम, आपका एड्रेस, आपकी सिटी, आपका पिन कोड डालेगा। पिन कोड डालने का नीचे आएगा, यहाँ आपको डालना पड़ेगा आपको फोन नंबर, फोन नंबर डालेगा। फोन नंबर डालने के बाद कंटिन्यू पर क्लिक करेगा। देन उसके बाद नेक्स्ट पे जाने वाला एक्सपीरियंस वाला, आपने किसी कंपनी में काम करा हुआ है, internship करी हुई डाल सकते हो ऐड पे क्लिक करके। अदरवाइज आपने कुछ नहीं करा हुआ है, ब्लैंक छोड़ दिएगा, आपको फिलअप करने की जरूरत नहीं है। एक्सपीरियंस के बाद एजुकेशन का कॉलम होगा, ऐड पे क्लिक करेगा। क्लिक करने के बाद आपका टेंथ की एजुकेशन, ट्वेल्थ की एजुकेशन, आपने बी बी टेक करा हुआ है, मेंशन करेगा। मेंशन करने के बाद नीचे आएगा आपकी स्किल्स, आपको जो भी लैंग्वेज आती है like C, C plus plus, Java, Python mention करेगा। लास्ट में अपलोड करेगा रेज्यूमे। रेज्यूमे अपलोड करने के बाद कंटिन्यू पे क्लिक करेगा। देन उसके बाद कुछ बेसिक क्वेश्चन आने वाले हैं, आपको फिलअप करना पड़ेगा। थ्री क्वेश्चन होंगे। फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर है यस, सेकंड का है नो, एंड थर्ड क्वेश्चन में आपको फिलअप करना पड़ेगा आपकी डिजायर्ड सैलरी, आप जितना भी एक्सपेक्ट करते हो फिलअप कर सकते हो। देन उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक करेगा। देन उसके बाद अगेन कुछ क्वेश्चन आने वाले हैं, फिलअप करेगा। फिलअप करने का कंटिन्यू पे क्लिक करेगा। एंड लास्ट ऑप्शन आने वाला है रिव्यू का, एक बार चेकआउट कर लेगा, आपसे कोई गलती तो नहीं फॉर्म फिलअप करते टाइम। रिव्यू करने के बाद सबमिट पे क्लिक करेगा एंड आप सभी का अप्लाई हो जाएगा एंड आपको मैसेज भी शो हो जाएगा कॉन्ग्रेचुलेशन का। अप्लाई करने के बाद आप सभी के पास कंफर्मेशन का मेल भी आने वाला है, कंपनी की तरफ से चेकआउट करेगा एंड थोड़ा वेट करेगा। आप लोग शॉर्टलिस्ट होते हो तो आपको मौका मिल सकता है टेस्ट देने का, टेस्ट क्लियर करते हो इंटरव्यू देने का मौका मिलेगा एंड लास्ट में आप सभी को जॉब मिल सकती है कंपनी में। तो आई होप मैंने आपको सबको समझा दिया होगा दोनों jobs के बारे में। इसके अलावा फिर भी कोई डाउट होता है आप लोग मुझसे पूछ सकते हो टेलीग्राम पर, लिंक्डइन पर या कमेंट सेक्शन में, मैं आप सभी की हेल्प कर दूंगा। एंड अभी तक आप सभी ने Wipro Mphasis के लिए अप्लाई नहीं करा हुआ है तो अप्लाई करिएगा, इनकी off campus drive हो रही है, आप सभी को मौका मिल सकता है टेस्ट देने का। एग्जाम क्लियर करते हो कंपनी का, आप सभी को जॉब मिल सकती है। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and good bye.